नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL, मैं हूं अशोक तिवारी। इस वक्त अभी हम बलुआ पंचायत में हैं। आपको बताना चाहेंगे कि अ, बड़हरा प्रखंड के अंतर्गत बलुआ पंचायत अपने आप में काफ़ी सुदृढ़ पंचायत है और ज़बरदस्त तरीके से परिवर्तन हुआ है। मैं आपको बता दूं कि अ, यहाँ के लोगों ने और यहाँ के युवाओं ने ठानी थी कि अब की बार किसी युवा को मुखिया बनानी है और ज़बरदस्त तरीके से राहुल पांडे हमारे बीच है और शानदार तरीके से तमाम युवाओं ने, बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद ने और यहाँ की आम वाम जनता ने मिलकर एक <clears throat> ज़बरदस्त अ, परिवर्तन किया है और इस परिवर्तन अ, का कहीं ना कहीं कारण हुआ होगा और कारण क्या है यहाँ के लोग बताएंगे। परिवर्तन का कारण क्या रहा?
परिवर्तन का कारण रहा कि सबसे पहले इन्होंने मुखिया ना रहते हुए पंचायत में विकास का कार्य किया।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम भी सर राहुल पांडे है।
राहुल पांडे। अच्छा, आपका भी नाम राहुल पांडे।
जी।
तो राहुल पांडे जी, आप ये बताइए, अ, सबसे पहले तो ब- भाई आपको अ, नाम सेम है इसलिए आपको बधाई देना चाहेंगे, क्योंकि आप जैसे लोग कहीं ना कहीं तेजस्वी होते हैं।
जी।
क्या बताना चाहेंगे अ, राहुल जी के व्यवहार के बारे में, व्यक्तित्व के बारे में आप क्या कहेंगे?
व्यवहार के बारे में तो सर इनको जनता बता ही दिए, इनका व्यवहार कैसा था और जवाब में दे भी दिए।
हम्म, यानी कि इनके व्यवहार और व्यक्तित्व के बदौलत इनको वोट मिला है।
जी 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 जी।
आपका नाम क्या है बाबा?
हमको नाम कृष्णा चौधरी।
अ, आप ये बताइए कि अ, आप तमाम लोग परसों से ही अ, जीत की बधाई देने आए हैं और आ रहे हैं तमाम लोग, तो क्या राहुल जी को आप लोगों ने जीताया, परिवर्तन का कारण क्या रहा था?
परिवर्तन का कारण क्या है जी हमको राशन कार्ड नहीं है, आधार कार्ड नहीं बना है, पेंशन भी नहीं बना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
है जो न
राहुल जी ये सब करते थे?
राहुल जी छः महीना से पहले ला के अपन करते हैं, हमको राशन नहीं मिला है, पेंशन नहीं मिलता है, अंत्योदय कार्ड है नहीं मिलता है तो अपन बना करके दिया है हमको।
हाँ, हम्म, हम्म। आपका नाम क्या है?
रामायण।
आप क्या कहना चाहेंगे?
हमनी के सब ठीक बानी यहाँ के बहुत पंचायत हाँ एकदम हमनी के एकदम खुशी बा।
हम्म, माने खुशी है ना राहुल पांडे के मुखिया बनने से? हाँ, आप क्या कहना चाहेंगे? आप भी बधाई देने आए हैं।
हाँ।
राहुल पांडे जी मुखिया बने और नौजवान है, क्या लगता है अब विकास होगा पंचायत में?
हमार बहुत भइल बा।
हाँ, हुआ भी है, वाह, बहुत सुंदर।
हाँ हाँ उहा हो गइल पेंशन मिल गइल।
ठीक ठीक ठीक।
आपका नाम क्या है?
केदार।
क्या लगता है राहुल पांडे जी युवा मुखिया बने हैं, एकदम नौजवान है, अब तो बलुआ में एकदम विकास की लहर दौड़ेगी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक हाँ हाँ।
हैं? दौड़ेगी ना? तो आप देख सकते हैं ये तमाम लोग हैं और इन लोगों से भी हम पूछेंगे। देखिए, सबसे बड़ी चीज़ क्या है, ये जनता मूर्ख नहीं है। आप यदि समझ रहे हैं कि भोली भाली जनता है, जैसे चाहे हम बरगला ले, तो ये आपकी नासमझी है। ये वही लोग हैं, आपको चाहे तो विधायक बना दे, आपको सांसद बना दे, जहां चाहे आपको लेके जा सकती है, लेकिन जिस दिन इस जनता को कष्ट होगा तुरंत आप धराशायी हो जाएंगे। यही जनता है जो जीरो से हीरो बनाती है और हीरो से जीरो भी बनाती है। तो आपको समझना चाहिए, आप तमाम लोगों को समझना चाहिए, आप जो भी जनप्रतिनिधि है, जिस पद पे हैं, इन लोगों के बदौलत आप वो पद पे हैं और इन लोगों को जहाँ कष्ट होगा ना, जहाँ आह निकलेगी, तुरंत परिवर्तन होगा। परिवर्तन होगा तो फिर आप धराशायी होंगे, लाखों करोड़ रुपया खर्च कर लीजिएगा, फिर आप खरीद नहीं सकते हैं किसी को, क्योंकि ये ताकत इन लोगों में है। और ये युवा है जो दे, दे, मैं आपको बता दूं कि यदि देश के भविष्य की यदि बात करें तो युवा ही भविष्य के निर्माता होते हैं। और ये तमाम युवा ने मिलकर एक परिवर्तन की लहर दौड़ाई और इन्होंने बताया, अब की बार यदि बात करें पूरे बड़हरा प्रखंड की, तो परिवर्तन की ऐसी बहार बही है कि 22 पंचायत में मात्र एक ही पंचायत है जिन्होंने अपना अपना पद बचा रखा है, नहीं तो 21 में परिवर्तन हुए हैं, 21 पंचायतों में परिवर्तन हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों को ये समझ में आया है कि हमारे साथ कहीं ना कहीं कुछ गलत हुआ है, तो परिवर्तन करनी चाहिए और लोगों ने परिवर्तन किया। और भी कुछ युवा साथी हैं, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम आनंद कुमार पांडे है। ये
क्या कहना चाहेंगे, राहुल पांडे जी जीते सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि राहुल पांडे को आपने क्यों जिताया?
सबसे पहले तो यहाँ की सभी सम्मानित जनता को बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, क्योंकि एक युवा के नाते इन्होंने जो कार्य किया पंचायत में, डेढ़ से दो वर्ष पहले से ही इन्होंने जिसकी जो समस्याएं थी उनको निदान किया। और हम लोग को बहुत शौक था कि पंचायत में राजनीति का हम लोग जो हाल देख रहे थे तो उसको लेके हम लोग को बहुत शौक था कि इसको परिवर्तन लाना है और एक संदेश देना है माननीय प्रधानमंत्री जी के तक यहाँ कि विकास जो वहाँ के माध्यम से आ रहा है उसको घर घर पहुँचाना है, जन जन के पास पहुँचाना है, ताकि चारों तरफ चौमुखी विकास हो और हमारे पंचायत को आदर्श पंचायत में घोषित किया जाएगा हमारे काम के बदौलत। और हमको हमारे बिहार से लेकर और पूरे ऑल इंडिया में इसका एक संदेश जाएगा कि सबसे कम उम्र का युवा जो 21 साल में इतना पूर्ण बहुमत से जिसको मतलब जनता ने आशीर्वाद दिया है, जनता ने कह के खड़ा किया, जनता ने कह के आशीर्वाद दिया, तो हम लोग चाहते हैं कि हमारा जो पंचायत है, बलुआ पंचायत है, इसको आदर्श पंचायत में घोषित करवा के हम लोग, ये, ये युवा का एक सपना है, बहुत बड़ा सपना है। इन्होंने रात दिन एक करके रखे थे, जनता के लिए बहुत काम किए और हम लोग का
यानी यानी कि पंचायती पंचायती योजनाएं जो थी आपके पंचायत में धरातल पर नहीं उतरती।
जी नहीं, बहुत सारा।
राहुल राहुल पांडे जी, ऐसा लग रहा है आपको विश्वास है कि ये धरातल पर उतारने का काम करेंगे?
जी जी जी, हंड्रेड परसेंट विश्वास है, यहाँ की सारी जनता को विश्वास है, क्योंकि इन्होंने करके दिखाया है।
अच्छा, कुछ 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 युवाओं का कहना है कि राहुल पांडे शुरू से ही जुझारू रहे हैं और लोगों के प्रति अपनी कर्तव्य निष्ठा, ईमानदारी को दिखाते रहे हैं।
जी जी, इसमें कोई शक नहीं, इनकी जो छवि है बहुत साफ सुथरा है। इतने कम उम्र में और इतना बढ़िया स्वभाव और इतना बढ़िया छवि के लड़के नहीं हैं, और इनको इसीलिए युवाओं का साथ था, माता बहनों का साथ था और यहाँ के बुजुर्गों का साथ था, जिन्होंने अपना पूर्ण बहुमत, अपना समय निकाल करके इनको मतलब शौक था कि इनको प्रधान बनाना है ताकि हमारा पंचायत का चौमुखी विकास हो और मेरा पंचायत जो है आदर्श पंचायत के रूप में घोषित हो।
चलिए, बहुत सुंदर। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम करिया गौड़ है।
क्या क्या लगता है कि अब की बार राहुल पांडे जी की सरकार कही जा सकती है, चूँकि पंचायती सरकार, पंचायती राज में मुखिया निश्चित तौर से पंचायत का सर्वे सर्वा होता है और निश्चित तौर से ये तमाम लोगों के लिए मुखिया को बनाया जाता है कि आप हमारे हर दुख दर्द को, तमाम परेशानियों का समाधान कर सके। क्या राहुल पांडे में ऐसा व्यवहार देखने को मिलता है?
हाँ व्यवहार सही लग, लग रहा है।
हम्म।
चार चार मुखिया बना हमारा अभी तक राशन कार्ड नहीं बना था।
हाँ।
ये जब से राशन कार्ड ये हमारा बनवाए हैं तो हमारा भी बनवा करते थे।
हाँ। मैंने मुखिया नहीं थे तो भी ये काम करते रहे।
अब हम अपना गाँव के भी डेढ़ सौ दो सौ कार्ड इनसे बनवाए हैं और सबको दे रहे हैं।
हम्म। कौन गांव है आपका?
मेरा नाम गाँव का नाम अचरज टोला अचरज लाल है।
अच्छा अच्छा।
हाँ किसी को कॉलोनी का पैसा रुका हुआ था ये निकलवाए हैं।
हम्म हम्म। वाह,
और और बहुत काम करेंगे ये। हम।
आपका नाम क्या है?
हमारा नाम शिव कुमार यादव है।
राहुल पांडे जी मुखिया बन गए, क्या लगता है, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत सुंदर लग रहा है अच्छा है इनका सब कुछ व्यवहार अच्छा है जो कि हम लोगों का काम जो है ये पहले ही करवाए हैं कि हमारा पेंशन नहीं हुआ था अभी तक और न कार्ड ही बना था वो सब कुछ ये बनवाए।
हाँ।
आगे चल के भविष्य में भी हमको ऐसा लगता है कि ये सब कुछ अच्छा ही करेंगे।
हम्म हम्म।
ऐसा प्रत्याशी।
आपका आपका नाम क्या है?
हमारा तो परमानंद गोंड नाम है।
तो आप संतुष्ट है ना, खुश है ना राहुल पांडे के मुखिया बनने से?
हाँ हम तो दाहिना हाथ है उनका।
दहिना हाथ है।
हाँ।
अरे भाई, ऐसा उन्होंने क्या कर दिया कि आप उनके दहिना हाथ बन गए?
हाँ?
उन्होंने ऐसा क्या कर दिया आपके साथ?
हमारा गांव पंचायत का है साथ में रहते हैं खेत खलिहान घर गांव सब जगह रहते हैं अच्छे हैं।
माने अच्छे आदमी हैं, व्यक्तित्व तो भी अच्छा है।
आज जो बन गए पद पर तो अच्छा से ही चलाएँ रहे बोले बात करें सब जगह।
हम्म हम्म हम्म। बाबा, आपका नाम क्या है?
धनजी यादव।
क्या लगता है, अभी राहुल पांडे मुखिया बन गए, अब आपके पंचायत का विकास होगा ना?
अस्सी परसेंट का अनुमान लगा हुआ है इसी पर जनता इनको खुश करके दिया है।
कैसे व्यक्ति हैं ये?
व्यक्ति तो बहुत साफ़ सुथरा छवि है।
पहले भी काम किए हैं?
पहले भी किए हैं।
हाँ, तो आप देख रहे हैं, देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि राहुल पांडे की यदि हम बात करें तो राहुल पांडे एक ऐसे व्यक्ति हैं, एक ऐसे युवा हैं जिन्होंने किसी पद पे न रहते हुए भी ये तमाम लोगों का काम किया। आप देख रहे हैं यहाँ हर जाति धर्म के लोग यहाँ पे हैं, हर कास्ट के लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं, तो कहीं ना कहीं इनका व्यवहार दिखता है। देखिए परसों ही इनका रिजल्ट आ गया, लेकिन आज भी लोग इनके साथ जुड़े हुए हैं। ये ज़बरदस्त लोगों के साथ यहाँ सैकड़ों लोग, और परसों से ही इनको जिस दिन रिजल्ट आया उसी दिन से इनके बधाई देने का तांता लगा हुआ है। तमाम लोग आ रहे हैं, दूर दराज से भी इनको बधाइयाँ मिल रही है। और सबसे कम उम्र में यदि बात करें तो बड़हरा प्रखंड के सबसे कम उम्र में एक युवा मुखिया के रूप में राहुल पांडे जाने जाते हैं और इस वक्त हमारे बीच हैं। सीधे सीधे हम राहुल पांडे के पास ले चलते हैं, जानते हैं कि इन्होंने क्या क्या अपना एजेंडा रखा था, क्या क्या मुद्दा रखा था और इनकी अब चूंकि ये चुनाव जीत गए हैं, इनकी प्राथमिकता अब क्या रहेगी और क्या क्या इन्होंने सोचा है, क्या क्या करेंगे। बधाई हो सबसे पहले जीत की।
धन्यवाद। सबसे पहले तमाम पंचायतवासी जनता जनार्दन के पैर छू के प्रणाम करतनी कि हमारा ऐसा छोट युवा पर इतना विश्वास कैलो आ जितना विश्वास बा ओकरा पर खरा उतरे के हम सौ परसेंट कोशिश करब।
आ, क्या कहना चाहेंगे? जीत का श्रेय किसको देंगे?
युवाओं को और बुजुर्गों को।
हम्म, अच्छा जैसे कि आपने बहुत सारे एजेंडे और मुद्दे के साथ चुनाव मैदान में थे, आ, क्या लगता है आपकी प्राथमिकता क्या रहेगी? अब आप तो चुनाव जीत गए, आप मुखिया बन गए हैं, तो इस वक्त तमाम लोग आपको देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप, क्या क्या सोचे हैं करने के लिए?
सर्वप्रथम भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाना है। हमारे यहाँ शिक्षा का भी बहुत अभाव है, उसमें भी हमको सुधार लाना है।
शिक्षा और भ्रष्टाचार मुक्त।
भ्रष्टाचार।
तो निश्चित तौर से भ्रष्टाचार मुक्त होगा तो आदर्श पंचायत बनना ही है। और हाई टेक्नोलॉजी, मैं आप बता दूं कि यदि पंचायत की बात करें तो डिजिटल पंचायत बनाने के लिए इन युवाओं की ज़रूरत है, चूँकि ये युवा एकजुट होकर और डिजिटल पंचायत बना सकते हैं। चूँकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी सपना है कि हमारा देश डिजिटल हो, और डिजिटल तब होगा, हाईटेक तब होगा जब पंचायत हाईटेक होगा और डिजिटल होगा। तो ये युवा हैं और युवा नीति सबसे तेज नीति होती है और ज़बरदस्त तरीके से ये लोग विकास करेंगे ऐसा विश्वास है। और इस मुहिम के साथ युवाओं ने इनको साथ दिया। क्या नाम है आपका?
रविंदर पांडे।
रविंदर जी आगे आइए।
हाँ।
क्या लगता है राहुल पांडे चुनाव जीत गए, कैसा लग रहा है आपको?
बढ़िया लग रहा है।
आप लोगों ने जिताया है इनको, क्या इनमें खासियत थी?
जी। यही खासियत है कि हम लोग का गरीब मसीहा का मतलब ये बहुत बढ़िया मुखिया चुने हैं हम लोग नवयुवक हैं और हम लोग का राशन कार्ड पेंशन ये सब सुधार लाए हैं।
हम्म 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 सब लाए हैं।
हाँ।
आपका नाम क्या हुआ?
अमित पांडे।
क्या कहना चाहेंगे आप?
कहना चाहेंगे कि अभी राहुल पांडे जो मुखिया अभी हुए हैं वो बहुत दस वर्ष जो कर कर नहीं दिखाए हैं वो आज राहुल पांडे कर कर दिखाए हैं।
हम्म हम्म हम्म
मुखिया बिना रहते हुए भी कर कर दिखाए हैं। हम लोग बहुत अच्छे खुश हैं बहुत खुश हैं कि ये इतना माने कम उम्र में इतना विकास किए।
हम्म अब पंचायत पंचायत डिजिटल बनेगा, विश्वास है?
एकदम डिजिटल बनेगा एकदम विश्वास है।
हम्म आपका नाम क्या है?
दीपक पांडे।
दीपक जी आगे आइए। क्या लगता है अब की बार राहुल पांडे को आप लोगों ने मुखिया बनाया, कैसा होगा विकास?
बहुत बढ़िया से विकास होगा।
हाँ।
इन्होंने मुखिया ना रहते हुए भी बहुत गरीबों के लिए काम किए हैं जो कि लगभग आठ सौ से नौ सौ तक ले राशन कार्ड और ग्यारह बारह सौ तक ले पेंशन बनाए हैं वृद्धा पेंशन।
हम्म हम्म
इन्होंने गरीब के लिए बहुत अच्छा काम किए हैं। दो साल दस बरिस से मुखिया थे हमारे यहाँ जो पुराने वो इतना काम नहीं किए हुए हैं। उनसे लोग ऊब गए थे जो कि हाँ इसलिए इन्होंने इन्हें मुखिया चुना।
खूब गए थे। तो आप देख रहे हैं ये तमाम युवा साथी है और तमाम लोगों का कहना है कि राहुल पांडे जब मुखिया नहीं थे, किसी भी पद पे नहीं थे, तो उन्होंने तमाम युवाओं के साथ एकजुट होकर और तमाम ग्रामवासियों का, जितने भी इस पंचायत के लोग हैं, सारे लोगों की समस्याओं को जान के और समस्याओं का समाधान करने का काम किया है।
बिना किसी लालच का। और इनका लक्ष्य है कि मैं अपने पंचायत को भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाऊं, कहीं से भी कमीशन, दलाली, घुसखोरी हमारे पंचायत में नहीं चलने वाली है। और इस एजेंडे के साथ ये चुनाव मैदान में थे। आज भी इनको अपना वो जो मुद्दा है, वो अपना एजेंडा है, जो अपना लक्ष्य है, वो याद है कि मुझे भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाना है। हम मुखिया तो बन गए हैं, लेकिन अब किसी को कमीशन, घुसखोरी, दलाली ये सब नहीं होने देंगे। और जिस विश्वास के साथ इनका कहना है कि हम अपने पंचायत को आदर्श पंचायत बनाएंगे, ये तमाम लोग उसके गवाह है और ये लोग सहमत है। ये लोग कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा व्यक्ति ऐसे कर सकते हैं, चूँकि इनके व्यवहार से ये तमाम लोग पहले से ही जानते हैं और शुरू से ही ये जुझारू रहे हैं। ईमानदारी और कर्मठता इनके अंदर झलकती है और इन्होंने करके दिखाया है। तो निश्चित तौर से एक अच्छे व्यक्ति को बलुआ पंचायत ने कम उम्र में राहुल पांडे को मुखिया बना के और सारे लोग खुश हैं। बधाइयों का तांता लगा हुआ है, परसों से ही लोग बधाई दे रहे हैं, आज भी लोग आए हुए हैं बधाई देने के लिए। कुछ फ़ोन से बधाई आ रही है और भी बहुत सारे लोग बधाइयाँ दे रहे हैं कि कम उम्र में आपने उपलब्धि हासिल किया, ये सिर्फ और सिर्फ आपके अच्छे कर्मों का देन है। कहीं ना कहीं आपका व्यक्तित्व से लोग प्रभावित हुए हैं और तब जाके लोगों ने ठाना है, और ठाना ही नहीं है, ठान के दिखाया है। और जिस दृढ़ संकल्प के साथ राहुल पांडे को मुखिया बनाया, कहीं ना कहीं तमाम लोगों के चेहरे पर खुशी की लहर है। राहुल पांडे जी, जानना चाहेंगे, इस वक्त तमाम लोग आपको देख रहे हैं और भी बहुत सारे लोग यहाँ पे हैं, लोगों को क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जो विश्वास हम पे लोग किया है उस पर खरे उतरेंगे। सर्वप्रथम हमारे यहाँ फील्ड का व्यवस्था नहीं है, फील्ड मैदान <coughs> फील्ड का व्यवस्था कराना है, युवाओं के लिए स्पोर्ट का व्यवस्था कराना है।
ये सब पर जुड़े हैं।
हाँ, युवा हैं, युवाओं के दुख दर्द समझते हैं, इसलिए युवाओं पर विशेष ध्यान रहेगा।
चलिए, निश्चित तौर से आप युवा, बिल्कुल बिल्कुल युवा हैं और युवा के दुख दर्द भी समझते हैं, युवा मुखिया हैं और निश्चित तौर से युवा तो देश के भविष्य होते ही हैं, बिल्कुल सही। तो निश्चित तौर से एकजुट होकर जब युवाओं ने ठानी है तो आप देख सकते हैं राहुल पांडे को सब लोगों ने ठाना था कि मुझे मुखिया बनानी है और युवाओं ने बदल के दिखा दिया। और जब जिसके साथ युवा होंगे तो निश्चित तौर से बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद युवा के साथ होगा। हर कोई चाहता है कि नौजवान आगे बढ़े, चूँकि हर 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 किसी के घर में नौजवान है। जब नौजवान आगे बढ़ेगा तो अपना पंचायत आगे बढ़ेगा, पंचायत आगे बढ़ेगा तो राज्य आगे बढ़ेगा और निश्चित तौर से देश आगे बढ़ेगा, चूँकि युवा ही देश के भविष्य है। तो निश्चित तौर से एक ज़बरदस्त तैयारियों के साथ चुनावी मैदान में थे और जीत भी हासिल किया है राहुल पांडे। और जीत हासिल करने के बाद तमाम लोगों को इन्होंने इस जीत का श्रेय भी दिया है और आदर्श पंचायत बनाने के लिए, हाईटेक पंचायत बनाने के लिए शुरू से ही लगे थे और अभी भी लगे हैं। और इन्होंने ठाना है कि हम भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाएंगे, युवाओं के लिए जितना भी हो सके खेल मैदान या जो भी स्पोर्ट्स वगैरह की व्यवस्था हो करेंगे और इस पंचायत को सुदृढ़ पंचायत बनाएंगे, संपन्न पंचायत बनाएंगे, आदर्श पंचायत बनाएंगे, डिजिटल और हाईटेक पंचायत बनाएंगे। इनका लक्ष्य है और इसको पूरा करेंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह लगातार हमारे खबरों को देखते रहिए SAMRIDHI NEWS CHANNEL पर। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं अशोक तिवारी। Thank you.